हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर प्रगति गुप्ता और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या kidney फेलियर के पेशेंट्स प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी डेली रूटीन के अंदर या नहीं। तो इसका जवाब है आप अनियन का यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि मोस्टली पेशेंट के माइंड में मिथ होता है कि हम ज़मीन के नीचे लगने वाली सब्जियां ऑलमोस्ट मना कर देते हैं। गाजर, मूली, प्याज तीन ऐसी एक्सेप्शन है जो आप इंटेक कर सकते हैं अपनी डाइट के अंदर। अनियन को लेने से बेनिफिट क्या होता है? अनियन के अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ है जो आपकी हेल्थ को अच्छा रखती हैं, प्लस किडनीज़ को भी हेल्दी रखती हैं, तो हम इसका इंटेक कर सकते हैं। आप सीजनिंग के तौर पे, मतलब किसी सब्जी को बना रहे हैं उसके अंदर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कच्चा खाना चाहो कच्चा इस्तेमाल कर सकते हो, थोड़ा सा सेवरी फ्लेवर देता है कि आपको नमक की क्रेविंग कम होती है। क्योंकि अगर हम कोई भी सीजनिंग का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, चाहे आपका प्याज लहसुन है, तो आपको खाना बहुत ही फीका फीका सा महसूस होता है, क्योंकि ऑलरेडी kidney फेलियर के पेशेंट में हमें नमक बंद करना होता है। तो जो लोग प्याज लहसुन का इस्तेमाल लेते हैं अपनी डेली रूटीन में या ऑलरेडी खाते हैं पहले से ही, वो इसको ईजिली इंटेक कर सकते हैं। तो प्याज को आप सीजनिंग के तौर पे इस्तेमाल कीजिए, कच्चा यूज़ कीजिए, सैलड के फॉर्म पे, दोनों तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, विटामिन बी की प्रेजेंस है, फोलेट है, बी सिक्स है, उसकी अच्छी मात्रा होती है। प्लस ये आयरन एब्जॉर्प्शन को भी इन्हेंस करता है। वैसे ही kidney फेलियर के पेशेंट में आपका हीमोग्लोबिन कम रहता है, आयरन कम रहता है, तो अगर हम अनियन का इंटेक करते हैं तो हमारी आयरन एब्जॉर्प्शन भी बेटर होती चले जाती है। तो बहुत से बेनिफिट्स हैं अनियन के। अगर आपको खाने में अच्छा लगता है, फ्लेवर ठीक लगता है इसका, तो ज़रूर खाइए, मना नहीं है। जल्दी ही हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। तब तक के लिए eat healthy, stay healthy and take care.